हस्बैंड विक्की जैन संग लड़ाइयों के बीच आखिर अंकिता को क्यों याद आ रही हैं बार बार एक्स बॉयफ्रेंड सुशांत सिंह राजपूत? क्या जीत के लिए अंकिता कर रही हैं सुशांत के नाम का इस्तेमाल? क्या पब्लिसिटी पाने के लिए अंकिता खेल रही हैं सुशांत के नाम का गेम? क्या विक्टिम कार्ड खेलकर ही अंकिता बढ़ेंगी इस शो में आगे? वेल दोस्तों, ये वो कुछ सवाल हैं जो कि फैंस के हैं, हमारे नहीं। दरअसल बिग बॉस का ये जो शो है काफी अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहा है, खूब हंगामे हो रहे हैं शो में, रोज रोज लड़ाइयां हो रही हैं। बात करें अगर पर्टिकुलरली कपल फाइट की तो नील ऐश्वर्या के साथ साथ विक्की जैन और अंकिता की लड़ाई जो है काफी अच्छे तरीके से लोग पसंद कर रहे हैं और इनकी लड़ाई देखने के लिए लोग एक तरीके से आतुर रह रहे हैं। लेकिन इस बीच सुशांत सिंह राजपूत के नाम की एंट्री ने शो में एक नए तरीके का बवाल शुरू कर दिया है, एक नई तरीके की चर्चा शुरू कर दी है। दरअसल दोस्तों, दो बार ऐसा हो चुका है शो में जब ankita lokhande ने सुशांत सिंह राजपूत के नाम का इस्तेमाल किया, यानी उनका नाम लिया। तो ऐसे में सोशल मीडिया पर सुशांत के जो फैंस हैं वो अंकिता पर भड़क गए हैं और उन्हें जमकर ट्रोल भी कर रहे हैं। लोग दरअसल ये बात बोल रहे हैं कि सुशांत का नाम बार-बार लेकर अंकिता जो है वो पब्लिसिटी बटोरना चाहती हैं, वो विक्टिम कार्ड खेल रही हैं। हालांकि दोस्तों, काफी सारे लोग ऐसे भी हैं जो अंकिता की इस बात को उनके इमोशन से जोड़कर देख रहे हैं, क्योंकि दो बार सुशांत का नाम लेकर अंकिता जो है शो में भावुक हो गई और लोगों, काफी सारे लोगों को ये भी लग रहा है कि ये नाम बिल्कुल अचानक से उनके मुंह से सुशांत के निकल रहे हैं और जब भी उनका जिक्र होता है अंकिता हमेशा खुलकर ही बात करती हैं सुशांत के नाम पर, और जब घर में उनके नाम का जिक्र हो गया तो अंकिता खुद को रोक नहीं पाई और उन्होंने उनके नाम पर उनकी तारीफों के पुल बांध दिए। तो दोस्तों, दो, दो भागों में सोशल मीडिया एक तरीके से बढ़ गया है, जहां एक तरफ काफी सारे लोग अंकिता को ट्रोल कर रहे हैं सुशांत का नाम लेने को लेकर, तो वहीं काफी सारे लोग ऐसे भी हैं जो अंकिता को सपोर्ट कर रहे हैं कि अंकिता उनके नाम का इस्तेमाल नहीं कर रही हैं और वो अपने आप में एक बड़ी पर्सनालिटी है टीवी की और उन्हें जीत के लिए किसी के सहारे की तो जरूरत नहीं है। तो अब ये पूरा माजरा क्या है, इसको पूरी डिटेल में हम आपको इस वीडियो में आगे बताते हैं दोस्तों। लेकिन पहले आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ ही इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में ही हम आपको खुल के बताते हैं कि आखिर अंकिता के, अ, को लेकर लोग इस तरीके की बातें क्यों कर रहे हैं और ऐसे कौन से दो वाक्य ऐसे हो गए हैं घर में जिसको लेकर लोग यही बोल रहे हैं, ज्यादातर लोग यही बोल रहे हैं कि अंकिता जो है जीत के लिए, जीतने के लिए, गेम में आगे बढ़ने के लिए सुशांत के नाम पर खेल रही हैं। दरअसल दोस्तों, माजरा दरअसल ऐसा है कि हाल ही के एपिसोड में अभिषेक के साथ गार्डन एरिया में अंकिता को बात करते हुए देखा गया और सुशांत के नाम का जिक्र होता हुआ देखा गया। दरअसल, अ, कॉन्वर्सेशन हो रही थी अंकिता और अभिषेक के बीच, जहां अंकिता बोलती हैं अभिषेक को देखकर कि उनकी फिजिक जो है सुशांत से काफी मैच खाती है, लेकिन सुशांत जो थे असल जिंदगी में काफी शांत स्वभाव के थे, उन्हें गुस्सा बिल्कुल नहीं आता था। वहीं अभिषेक जो है काफी गुस्सा करते हैं। तो यही सब कॉन्वर्सेशन आगे बढ़ रही थी। सुशांत के बारे में आगे बात करते हुए अंकिता कहती हैं कि सुशांत बहुत ही मेहनती थे, अलग ही लेवल लेवल का उनका हार्डवर्क था और वो इतना कहते कहते रो जाती हैं, उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। अभिषेक बार बार उन्हें बोलते हैं कि वो उनका नाम नहीं लेना चाहते थे सुशांत का, तो इस पर अंकिता बोलती हैं कि सुशांत का नाम लेने के बाद उन्हें गर्व ही महसूस होता है और सुशांत की बातें करने में उन्हें कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद इस कॉन्वर्सेशन में अभिषेक आगे अंकिता से पूछते हैं कि जब सुशांत की डेथ हुई थी तो उसके बाद विक्की जैन ने उनका सपोर्ट किया, किस तरीके से सपोर्ट किया, तो इस पर भी अंकिता आगे कहती हैं कि विक्की काफ़ी सपोर्टिंग थे, कोई दुनिया छोड़कर चला जाए तो आप क्या कर लोगे, आपको सपोर्टिव होना ही है, मुझे सपोर्ट करने वाला कोई नहीं था और उस वक्त विक्की ने मुझे संभाला था और मेरे सपोर्ट सिस्टम बने थे। साथ ही अंकिता ने इस कन्वर्सेशन के दौरान ये भी कहा कि सुशांत सिंह राजपूत जो थे वो क्रिटिसिज्म को लेकर काफ़ी सेंसिटिव थे और ज़रा सा भी ऊपर नीचे होता था तो वो परेशान हो जाते थे और वो लोग क्या उनके बारे में बात कर रहे हैं इसका उन्हें काफ़ी असर पड़ता था। साथ ही अंकिता ने ये भी कहा कि जब जब सुशांत की बात कभी भी होती है तो वो उनके बारे में जिक्र करना, उनके बारे में बात करने में खुद को प्राउड फील ही करती हैं। तो ये तो वो कॉन्वर्सेशन थी जो हाल ही के एपिसोड में देखी गई। एक कुछ दिन पहले भी मुनव्वर के साथ अंकिता सुशांत के बारे में जिक्र करती हुई नजर आई और उस दौरान उन्होंने अपने ब्रेकअप पर बात की। दरअसल मुनव्वर के साथ भी अंकिता जो है गार्डन एरिया में टहल रही होती हैं और उस दौरान वो अपने ब्रेकअप पर बात करती हैं। मुनव्वर उनसे पूछते हैं कि उनके ब्रेकअप का आखिर रीज़न क्या था, तो इस पर खुलासा करते हुए अंकिता बोलती हैं कि सुशांत और उन्होंने करीबन सात साल तक एक दूसरे को डेट किया और उसके बाद एक दिन बिना कारण ही दोनों का ब्रेकअप हो गया। एक रात में ही उनकी ज़िंदगी जो है बिल्कुल झटके से पलट गई। ना तो सुशांत को जाता देख अंकिता ने रोका और सुशांत को काफ़ी सारे लोग उनके कान भर रहे थे। उनके ब्रेकअप में काफ़ी बाहर वाले लोगों का हाथ अंकिता बता रही थी। तो ये दो ऐसे वाक्य हुए हैं अब तक बिग बॉस के घर में जहां अंकिता ने जो है सुशांत का नाम लिया है, उनको उनके नाम पर खुलकर बात की है। ऐसे में दोस्तों काफ़ी सारे लोग ये बोल रहे हैं कि सुशांत का नाम लेने की आखिर अंकिता को ज़रूरत क्या है, अगर वो अकेले खेल सकती हैं तो वो अकेले खेलें और एक इंसान जो इस दुनिया से जा चुका है उसके बारे में जिक्र करना कहाँ तक सही है, क्योंकि अपनी बात बताने के लिए सुशांत इस दुनिया में मौजूद नहीं है। तो अंकिता वन साइडेड कहानी बता रही हैं और जिस पर लोगों को यकीन करना पड़ रहा है। तो इस तरीके की बातें अंकिता को करने से बचना चाहिए, इसी तरह तरह जो है लोग सोच रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ ऐसे काफ़ी सारे लोग ये ऐसे हैं जो अंकिता पर भड़क ही रहे हैं और यही बात बोल रहे हैं कि अंकिता अगर चाहें तो अपने पति के साथ इस शो में अपने रिश्ते को सुधार सकती हैं और उनके संग बेहतर कर सकती हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा, बल्कि उल्टा शो में हस्बैंड के साथ तो उनकी लड़ाइयाँ और झगड़े दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी सारे डिफरेंसेस उनके शो में दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वहीं सुशांत के बारे में हमेशा प्यार भरी बातें, हमेशा गर्व वाली बात महसूस कर रही हैं अंकिता। तो ये बात कहीं ना कहीं फैंस को जो है पच नहीं रही अंकिता की और इसीलिए लोग उनकी इस सुशांत के नाम लेने को उनकी एक स्ट्रैटेजी का हिस्सा मान रहे हैं, गेम में एक रणनीति का हिस्सा मान रहे हैं जीत के लिए आगे बढ़ने के लिए। हालांकि दोस्तों दुनिया जानती है कि सुशांत के साथ अंकिता का काफ़ी अच्छा रिलेशनशिप था, ये दोनों काफ़ी स्ट्रांगली एक दूसरे के साथ थे। यहाँ तक कि सुशांत के समय में अंकिता कई इंटरव्यूज़ में खुलासा भी कर चुकी थी कि सुशांत के साथ ही वो शादी करेंगी, लेकिन अचानक से इनका ब्रेकअप हो गया और इसके बाद इनके रिश्ते जो है पूरी तरीके से बदल गए और इसी के बाद उनकी ज़िंदगी में विक्की जैन ने एंट्री ली और विक्की जैन के आने के बाद अंकिता की ज़िंदगी जो है एक ठहराव पर आकर रुकी और विक्की के साथ फाइनली उन्होंने शादी भी कर ली। लेकिन बिग बॉस के घर में इनके डिफरेंसेस ने लोगों को हैरान कर दिया है। विक्की जैन के साथ जिस तरीके से अंकिता बात करती हैं, जिस रूडली तरीके से अंकिता बात करती हैं, काफ़ी सारे लोगों को वो भी अटपटा लग रहा है। वहीं विक्की जैन ने तो शुरुआत से ही देख रहे हैं बिग बॉस में लोग कि विक्की जैन अंकिता की बात को हमेशा काटते हुए नजर आ रहे हैं और अंकिता की बात से वो ज्यादातर सहमत नहीं नजर आ रहे। यानी कुल मिलाकर इन दोनों हस्बैंड वाइफ का जो रिश्ता है वो काफी उतार चढ़ाव से शो में गुजर रहा है। यानी कि इनका जो रिश्ता है एक पॉजिटिव, एक लव वाले ट्रैक पर नहीं है। लेकिन सुशांत का नाम जब भी दो बार शो में लिया अंकिता ने, उनकी तारीफ ही की। यही बात लोगों को अब पच नहीं रही और इसीलिए लोग ये बात बोल रहे हैं कि अंकिता जो है जीत के लिए सुशांत के नाम का इस्तेमाल कर रही हैं, कहीं ना कहीं सुशांत का नाम लेना उनकी स्ट्रैटेजी का हिस्सा है, यही बात लोग बोल रहे हैं। हालांकि दोस्तों इस बात में कितनी सच्चाई है कितनी नहीं, इस बात पर हम तो कुछ नहीं कह सकते क्योंकि ये सिर्फ लोगों का कहना है। दरअसल सुशांत के जो फैंस हैं उन्हें लेकर काफ़ी सेंसिटिव हैं और सुशांत को लेकर अगर कोई भी बात होती है तो वो अपने तरीके से रिएक्ट करते हैं। और अंकिता बिग बॉस के घर में है, अपने हस्बैंड के साथ हैं, तो वहाँ अपने एक्स बॉयफ्रेंड सुशांत का नाम लेना उनके फैंस को यानी सुशांत के फैंस को जो है अच्छा नहीं लग रहा। और लोग ये लोग यही बात बोल रहे हैं, जब आप शादी कर चुकी हैं विक्की के साथ, आगे बढ़ चुकी हैं, तो बार बार सुशांत का नाम लेकर आप साबित क्या करना चाहती हैं? आप ये क्यों जताना चाहती हैं कि ब्रेकअप सुशांत की वजह से हुआ? आप ये क्यों जताना चाहती हैं बार बार कि सुशांत जो है विक्की जैन से बेहतर थे? तो कहीं ना कहीं अपनी बातों से अंकिता जो है इस शो में फैंस को हैरान कर रही हैं, फैंस को कंफ्यूज कर रही हैं कि विक्की जैन के साथ आपका रिश्ता उतना अच्छा नजर नहीं आ रहा है शो में, लेकिन सुशांत की आप तारीफों के पुल बांध रही हैं, तो ये क्यों कर रही हैं? इस तरीके से लोगों ने उन्हें सवालों के घेरे में खड़ा कर दिया है। दोस्तों अब सुशांत सिंह राजपूत तो इस दुनिया में नहीं है, उन्हें गुजरे हुए कई साल गुजर गए हैं, अंकिता भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ गई हैं। तो ऐसे में सुशांत के नाम का जिक्र बिग बॉस के घर में जब हो रहा है तो फैंस को ये बात कहीं ना कहीं खटक रही है और लोग यही बात इसीलिए बोल रहे हैं कि अंकिता चाहती हैं कि उन्हें लोगों की सिंपैथी मिले और वो कहीं ना कहीं विक्टिम कार्ड खेल रही हैं, यही लोग मान रहे हैं। हालांकि दोस्तों इस पर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप भी नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिए। क्या आपको लगता है कि वाकई अंकिता जो है सुशांत का नाम का इस्तेमाल करके इस गेम में आगे बढ़ना चाहती हैं? क्या वाकई सुशांत के नाम का इस्तेमाल कर अंकिता जो है पब्लिसिटी बटोर रही हैं, विक्टिम कार्ड खेलकर लोगों की सिंपैथी ही हासिल कर रही हैं? आप अपनी राय दोस्तों खुलकर हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। साथ ही बिग बॉस अगर आप फॉलो कर रहे हैं और अगर आप देख रहे हैं बिग बॉस, तो इसमें विक्की जैन और अंकिता की जो फाइट्स हैं अगर आपने देखी हैं तो उस पर आपका रिएक्शन क्या है, आप क्या कहना चाहते हैं इसके बारे में हमें नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिए दोस्तों। साथ ही बॉलीवुड और टीवी की इसी टाइप की गॉसिप्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में आपसे होगी फिर मुलाकात।